नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे भारत के संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में छठी बार सदस्य बनने के बारे में। तो मानवाधिकार परिषद में सदस्य कोई कैसे बनता है, इस परिषद का गठन कैसे होता है, कुछ बेसिक बातें मैं आपको बताने जाऊं बताऊंगा इस वीडियो में। और आगे बढ़े उससे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने अभी तक pathfinder को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe to the channel और बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि आप इस तरह का कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना करें, आपको उसकी अपडेट या नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। तो ये रिसेंट न्यूज़ है, बिल्कुल कल चुनाव हुआ है न्यूयॉर्क में, UN का जहां हेडक्वार्टर है वहां पर, और उसमें UN human rights council के अंदर भारत को सिक्स्थ टर्म मिल गया है, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है। इतनी बार कोई और देश UN human rights council में सदस्य के रूप में नहीं चुना गया है। तो इसकी डिटेल्स के बारे में चर्चा करें उससे पहले आपको बता दूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो जरूर करें ताकि आने वाली जो स्पेशल क्लासेस हैं, ट्यूसडे और वेडनेसडे को मेरी स्पेशल क्लास होने वाली है, उसके नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाएंगे और लेक्चर के पीडीएफ आप इस टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। तो Bharat UN human rights council में अगले टर्म के लिए जो चुना गया है वो 2022 1 जनवरी से शुरू होगा, 1 जनवरी 2022 और 31 दिसंबर 2024 को ये समाप्त हो जाएगा, यानी कि 3 साल का ये कार्यकाल भारत का रहेगा। UN human rights council होती क्या है? ये यूनाइटेड नेशंस की एक संस्था है जिसका लक्ष्य, नाम में आपको पता चल रहा होगा, कि दुनिया में मानवाधिकारियों मानवाधिकारों की रक्षा करना है। तो दुनिया में कहीं भी human rights के ऊपर अगर कोई भी आंच आ रही है तो UN human rights council उसको रोकने की कोशिश करती है और मानवाधिकारों को बढ़ावा देना इसका काम है। इस काउंसिल का हेडक्वार्टर है जेनीवा स्विट्जरलैंड में और इस काउंसिल में होते हैं सैंतालीस सदस्य, 47 मेंबर्स। वेरी इंपॉर्टेंट, इसको याद रखना, एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है। 47 मेंबर्स इसमें होते हैं काउंसिल के अंदर शामिल और सभी को 3 साल का कार्यकाल दिया जाता है, 3 ईयर का टर्म है। लेकिन ये सारे 47 सदस्य ऐसा नहीं है कि एक ही कॉन्टिनेंट से होंगे, इनके अंदर एरिया के अनुसार, रीजन के अनुसार डिवीजन होता है। तो जैसे अफ्रीकन कंट्रीज जो हैं ये होंगे 13, एशिया पैसिफिक से 13, ईस्टर्न यूरोप से 8, लैटिन अमेरिका और कैरिबियन देशों से 7 और वेस्टर्न यूरोप या अन्य से 6। तो भारत आता है एशिया पैसिफिक के अंदर। तो एशिया पैसिफिक की टर्मिनोलॉजी है, बाय the way बहुत लोग कहते हैं मुझे कि इंडो पैसिफिक यूज क्यों नहीं करते। देखिए जो UN यूज करता है, जहां पर वो पुराना यूजेज है उसको हम यूज करेंगे, जहां पर स्ट्रैटेजिक या डिफेंस के टर्म्स हैं भारत के संदर्भ में, वहां पर इंडो पैसिफिक यूज किया जाता है। तो इसमें इतना ज्यादा घबराने की या फिर विचलित होने की बात नहीं है। अगर UN एशिया पैसिफिक कहता है तो हम भी उसे एशिया पैसिफिक ही अभी कहेंगे। तो इस काउंसिल की स्थापना हुई थी 2006 में 15 मार्च को और UN जनरल असेंबली के तहत इसकी स्थापना करी गई थी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इसकी पेरेंट बॉडी क्या है, तो कौन सा UN का वो अंग है जिसके अधीन ये मानवाधिकार परिषद आती है, तो that is the general assembly. So ये जनरल असेंबली के अधीन आती है। और इसको 2006 में क्यों बनाया गया था, तो इसके पहले एक दूसरा बॉडी होता था जिसका नाम था UN Commission on human rights C H R. तो ये इतना इफेक्टिव नहीं था, कारगर नहीं था, इसकी काफी आलोचना होती थी, तो इसको हटाकर पुनर्गठन किया गया इसका in the form of UN human rights council. तो कमीशन हटाकर अब काउंसिल बना दी गई है, ठीक है। तो सी एच आर जो है अब ये खत्म हो चुका है। तो UNCHR का क्रिटिसिज्म काफी होता था कि इसका human rights के प्रति जो रिकॉर्ड है वो अच्छा नहीं है, और इसमें कई ऐसे देश सदस्य बन जाते थे जो खुद अपने देश में मानवाधिकारों की रक्षा नहीं कर पा रहे थे। तो अब देखिए लेटेस्ट जो इसका चुनाव हुआ है वो यहाँ पर हुआ, काफी खूबसूरत सा इसका एक फोटोग्राफ आप देख सकते हैं वेबसाइट पर UN की। तो यहाँ पर इसकी मीटिंग हुई और अभी लेटेस्ट यहाँ इलेक्शन हुए हैं। तो सेवेंटी सिक्स्थ UN जनरल असेंबली में मानवाधिकार परिषद के सदस्य के लिए चुनाव हुए और 18 नए सदस्यों को चुना गया है, क्योंकि यहाँ पर भी राज्यसभा के जैसे चुनाव होते हैं, सारे 47 मेंबर्स एक साथ रिटायर नहीं होते, वन थर्ड वन थर्ड इस तरह से रिटायरमेंट होता है, लगभग वन थर्ड रहता है। तो इस साल 18 सीट खाली हो रही थी, इन पे फिर से चुनाव हुआ है और इनका कार्यकाल कब समाप्त हो रहा था? दिसंबर 2021 को। और अब ये नया चुनाव जो है इसमें जो चुने गए सदस्य हैं वो 2022 से 24 का कार्यकाल पूरा करेंगे। तो देखिए एशिया पैसिफिक वाली कैटेगरी में 5 सदस्य अपनी सीट खाली कर रहे थे, इनमें भारत भी शामिल था, तो ये पांचों अपनी सीट खाली कर रहे थे और भारत पहले भी 5 बार इस काउंसिल का सदस्य रह चुका है। तो पहला टर्म था 2006-7, फिर 8 टू 10, फिर 12 टू 14, 15 टू 17 और 19 टू 21। अब एक रूल है, मैं आपको अभी बता देता हूं कि लगातार 3 बार आप इसके सदस्य नहीं बन सकते। तो आप देखोगे कि भारत या यहाँ पर लगातार 2 बार सदस्य रहा, फिर उसके बाद बीच में गैप आ गया, फिर अब 2019 से 21 रह गया, अब वापस 22 से 24 रहेगा, लेकिन उसके बाद तीसरा कार्यकाल लगातार भारत का नहीं हो सकता, बीच में गैप होना जरूरी है। तो इस तरह से इसके चुनाव हुए थे। और देखो कि अब आप पढ़ लिख कर आईएफएस ऑफिसर बन जाओगे तो लोग वोट आपका लेने के लिए इस तरह से आएंगे, बैलेट बॉक्स लेकर, आपको उठना नहीं पड़ेगा। तो ये भारत के जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं वो यहाँ पर वोट दे रहे हैं। क्या आप इनका नाम बता सकते हो मुझे कमेंट में कि India के UN में परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव कौन है, उन एम्बेसडर का नाम आप मुझे कमेंट में बताइए। तो इस तरह से यहाँ वोटिंग होती है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी इस तरह से आईएफएस ऑफिसर बनेंगे, फॉरेन सर्विस ऑफिसर और एम्बेसडर बनकर UN में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे और फिर आपको बैठे बैठे वोट डालना होगा। अब भारत को कितने वोट मिले? तो 193 मेंबर्स हैं जनरल असेंबली में, तो भारत को 184 वोट्स मिल गए, तो काफ़ी अच्छा है, मतलब ज़्यादा कोई विरोध नहीं था भारत का, अच्छा खासा वोटिंग परसेंटेज हो जाता है ये। और इसी के साथ एशिया पैसिफिक से दूसरे देशों को कितने वोट मिले, इन्हें भी ठीक वोट मिल गए। तो कजाकिस्तान, मलेशिया, कतार और यूएई ये अन्य एशिया पैसिफिक के देश हैं जो अभी इस काउंसिल के सदस्य बने हैं। तो 193 मेंबर जनरल असेंबली है और इसने टोटल 18 मेंबर्स को अभी इलेक्ट किया है। दूसरे रीजन से हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं, जनरली सवाल नहीं आएगा, आप केवल एशिया पैसिफिक वाले ये 5 देश भी याद कर लोगे तो आपका काम चल जाएगा। ओके, और रिक्वायर्ड मेजॉरिटी 97 की होती है, भारत को तो 184 वोट्स मिल गए, 3 साल का कार्यकाल है और इमीडिएट री इलेक्शन 2 टर्म के बाद नहीं हो सकता, यानी कि लगातार 3 कार्यकाल नहीं हो सकते। ये फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में प्रीलिम्स में आपको कंफ्यूज करने के लिए ये पूछा जाएगा। एक बात और याद रखिएगा कि UN human rights council की प्रेसिडेंट चुनी गई हैं फीजी की एम्बेसडर नजहात शमीम खान। तो नजहात शमीम खान जो हैं ये फीजी के एम्बेसडर हैं और वहां पर अभी UN human rights council की अध्यक्षता करेंगी 2021 में। मानवाधिकार परिषद एक मामले में बहुत अच्छी बताई जाती है कि इसमें सभी को सदस्य बनने का मौका मिलता है। तो जैसे 193 मेंबर हैं UN के, उनमें से 15 साल में ही 119 देश कभी ना कभी इसके सदस्य रह चुके हैं, क्योंकि एक तो इसकी मेंबरशिप बहुत ज़्यादा है, 47 है, तो सबको मौका मिलता रहता है। तो 119 countries have been a part of UNHRC till today. तीन साल पहले एक बड़ा डेवलपमेंट इस काउंसिल में यह हुआ था कि अमेरिका ने यहाँ से अपने आप को पीछे खींच लिया था। तो डोनाल्ड ट्रंप जब राष्ट्रपति थे तो उन्होंने कहा था कि ये काउंसिल हिपोक्रिटिकल है, सेल्फ सर्विंग है, कोई काम की नहीं है, और इन्होंने कहा कि अमेरिका इस काउंसिल का हिस्सा नहीं बनेगा। तो इन्होंने काउंसिल से यूएस को वापस खींच लिया। 8 फरवरी 2021 को अमेरिकी सरकार ने यह अनाउंस किया, जब राष्ट्रपति जो बाइडन बन गए थे तब उन्होंने ये अनाउंस करवाया कि अमेरिका अब फिर से human rights council के अंदर सदस्य बनेगा, फिर से री एंगेज करेगा। लेकिन अब ऐसा माना जा रहा है कि इस human rights council में चाइना जैसे देशों का दबदबा काफ़ी बढ़ गया है, तो यूएस को तीन साल बाद फिर से यहाँ पर एंगेज करना, अपना दबदबा कायम करना थोड़ा सा मुश्किल नज़र आ सकता है। चलो, मैंने आपसे सवाल पूछा था, उसका जवाब मैं ही दे देता हूं। तो भारत के permanent representative, representative to the UN है इस वक्त एम्बेसडर टी एस तिरुमूर्ति, इनका नाम जरूर याद रखिएगा, अक्सर आप न्यूज़ में इनकी फोटोग्राफ्स देख सकते हैं। तो इसी के साथ इस lecture को हम समाप्त करेंगे, लेकिन जाने से पहले आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूं कि अगर आप upsc के एस्पिरेंट हैं तो 2022 और 23 के एग्जाम के लिए Unacademy ऐप पर आप भारत के बेस्ट एजुकेटर्स से लाइव पढ़ सकते हैं। यहाँ पर प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन है। प्लस सब्सक्रिप्शन वन ईयर का अगर आप लेते हैं तो that will cost you around forty four thousand rupees, और इसमें आपको टेन परसेंट डिस्काउंट के बाद ये प्राइसेस यहाँ पर नजर आ रही हैं। So there is a discount of ten percent अगर आप महिपाल कोड का इस्तेमाल करते हैं। कोई भी कोर्स आप ले लीजिए, चाहे वो upsc हो, एसएससी हो, सभी में आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा if you are using this code. Plus subscription लेने के बाद आप वेरियस कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं, जैसे कि बीस तारीख से जो मेरा एनसीईआरटी पॉलिटी कोर्स स्टार्ट हो रहा है, जो दो हज़ार तेईस के एस्पिरेंट्स के लिए फायदेमंद है, इसको आप देख पाएंगे, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऑप्शनल के बहुत सारे कोर्सेज यहाँ अवेलेबल हैं, जो भी गाइडेंस चाहिए एग्जाम की वो आपको यहाँ पर इस सब्सक्रिप्शन में मिल जाएगी। ईएमआई पर भी आप इसे अवेल कर सकते हैं। ईएमआई का फायदा ये है कि हर महीने एक छोटा अमाउंट आपको पे करना है, एक साथ पूरा अमाउंट पे नहीं करना, और इसमें कोई एक्स्ट्रा चार्जेस एटसेट्रा नहीं है। ईएमआई के लिए कैसे अप्लाई करना है, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जो पहला लिंक है, गूगल फॉर्म है, उसमें जाकर अपनी डिटेल्स भर दो, हमारे टीम मेंबर आपको कांटेक्ट करके पूरा प्रोसेस बता देंगे। हर बुधवार को नए बैचेस बनते हैं, तो इन नए बैचेस को आप ज्वाइन कर सकते हैं जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं। मेंस आंसर राइटिंग प्रोग्राम भी स्टार्ट हो रहा है, ऑप्शनल के नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, और रविवार को होता है कॉम्बैट। कॉम्बैट में हिस्सा लेने का फायदा यह है कि आप कॉम्बैट में अच्छी रैंक लाकर सब्सक्रिप्शन को फ्री में अवेल कर सकते हैं। कैसे? आपको मिलेगी स्कॉलरशिप Unacademy की तरफ से। और अब काफ़ी सिंपल फॉर्मेट हो गया है कॉम्बैट का, आपको केवल कुछ सब्जेक्ट की तैयारी करनी है, तो हिस्ट्री और पॉलिटी के बेसिस पर कॉम्बैट आने वाला है। तो अगर आपने ये दो सब्जेक्ट पढ़ लिए, अच्छी रैंक ले आई, तो फिर आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगी। और इस बार हिस्ट्री के क्वेश्चंस मेरे द्वारा बनाए गए हैं, so do attempt them. Okay, ये हमारी फ्री टेस्ट सीरीज़ है, इसके लिंक्स भी आपको नीचे मिल जाएंगे। ये हमारे Unacademy से जुड़े हुए पिछले साल के एग्जाम के टॉपर्स हैं 2020 में जिनकी रैंक्स आई है। Congratulations to them. Thank you very much for watching this. Have a great day.